एमाचर प्रदेश सिरकार में लोक तिर्मान मंत्री विक्रम दित्य सिंग का कहना है कि यदि कंगनार नौत केंद्र से योजनाय लाने में काम्याब होती है तो वे उनकी साथ गंदेशी कंधा मिलाकर काम करनी के लिए तयार है ये बात आज उन्होंने मंडी में आयोजित प्र प्रदेश के लोगों को विकास कादियू का लाप मिल सके वही लोग निर्मान वभाग मंत्री ने कहा कि आपदा के दोरान नैशनल हाइवी को काफी नुकसान पहुचा है जिसकारन महनों के आवजवाही के लिए जिला की दो सड़कों कमांद का टोला वपंधू चैल्चॉ उनसे निवेदन रहेगा कि जिन जिन मुद्दों को हम यहां से उठाएंगे आने वाले समय में यहां के डिवलप्मेंटल अक्टिविटीज के लिए वो भी उस विशेयों को जो है वो केंडर सरकार के समक्ष पूरे प्रात्मिक्ता से उठाए और मिलकर कंदे से कंदा मिला कर हम यहां के विकास कारियों के लिए आगे बढ़े तो मुझे लगता है उससे प्रदेश की जनता का यहां की जनता की जनता का और पूरे 라के की जनता को उसका लाव मिलेगा कि इसी तरीके से हम को एक सकरात्मक सोच से आगे बढ़ने की आविश्यक्ता है इसी त sembra से वो available नहीं है और government की आज और भी priorities है जो disaster हुआ है पहले उस पे कारे करना ये हमारी number one प्रात्मिकता है मगर फिर भी अगर जो यहां की सांसद है वो इसके लिए budget का प्रावदान केंदर से करवा सकती है तो हम उसका स्वागत करेंगे और उसका टैमली implementation हमारी और से करवाया जाएगा ये मैं पूरा विश्वाद रहना करता जो दो सड़के मंडी जिला को जो बहुत जादा प्रभावित करती है और चुनावों में भी मैंने इसका पूरा निरिक्षन किया है एक आपकी कमांद कटॉला सड़क है जो आपके बज़ौरा में मिलती है और दूसरी आपकी जो चैल चौक से लेकर पंडो सड़क है इन दोनों सड़कों को स्ट्रेंथिनिंग करना इसका ये हमारा परमदायत्व है हमारी responsibility है क्योंकि आपने पीछे भी disaster के समय में भी देखा कि बहुत नुकसान यहां पर हुआ और उसमें इन दोनों सड़कों का उप्योग जो है वो traffic को movement के लिए करवाया गया इसलिए इसकी strengthening करवाना ये हमारी number one प्रात्मिकता है जिसको हम आने वाले समय में करवाएंगे और वैसे ही हमने NHI के अधिकारियों से बात करी है और जो आपका tunnel है मंडी शहर का उसको जल्द से जल्द खोलने का उनसे निवेदन किया है ताकि सारी connectivity यहां से जो है वो आपके उसके bypass से मंडी शहर की हो सके और मंडी में जो congestion हो जाता है उसको कम करने के लिए यह बहुत important टैनल है जिसका काम almost पूरा हो चुका है मगर अभी तक यह शुरू नहीं हो पाई है तो इसको हम आने वाजे समय में करात्मिकता पे इसको टेक अप करेंगे इसके लावा मैं आपको ये भी विश्वाद दलाना चाहता हूँ कि लोगों का जनादेश दूसरा था उसको हम समान पूर्वक जो है वो अपनाते भी हैं और उसका समान करते हैं मगर मैं आपको ये विश्वाद दलाना चाहता हूँ कि मैंने जो विजन मंडी संसद्यक शेत्र के लिए रखा था उसको बतौर हम सांसत तो पूरा नहीं कर पाएंगे मगर बतौर लोकनर्मान मंत्री और शहरी विकास मंत्री उसको मैं 100% पूरा करने का हर संबव प्रयास करूँगा लाइफ टेम्स टिवी के लिए मंडी से निरत शर्मा के वेट पूरा नीट हो या जे सब कुछ है आसान एंजे विद्या मंदिर एक सच्छा साथी क्लास से लेकर होस्टल तक एवरीट से लेकर टौपर तक शिक्षा और संसकार का ऐसा संगम जा गुरुकुल जैसी रीत सदा चली आई क्यूंकि यहाँ टौपर उठाए नहीं टौपर बनाई जाते हैं आप भी बन सकते हैं टौपर आज ही संपर करें एंजे विद्या मंदिर लगकर बाजार शिम्ना हेमाचल जहां कदम कदम पर है कहानी और हर मोर संगम है लै और ताल का लाइफटेम्स टीवी लेकर आई है हेमाचल का सबसे बड़ा डांस कॉम्पेटिशन हेमाचल डांस शेंपिंशिप सीजन टू पहले सीजन की शांदाओर काम्याबी के बाद दूसरे सीजन के ओडिशन जल्दी ही शुरू हो रही है सीनियर जूनियर एज ग्रुप में सोलो, डियोट और ग्रुप डैंस के मुकाबले वेर पैशन मेट्स, परिसेशन और टैलिंटेक सेंटर स्केज यस तिरफ एक कॉंपेटिशन नहीं बलकी सेलिब्रेशन है हिमाचल की प्रतिभाका, ओडिशन, सेमी फाइनल, टीवी राउंड्स, ग्रुमिंग और डांस बैटल्स का सीधा प्रसारण केवल लाइफ टैंस टीवी पर रगारं ग्रेंड फिनाली हिमाचल के टॉप 20 डांसिच के साथ मंत्र मुग्द करने वाला ग्रेंड फिनाले जहां हिमाचल के बेस्ट ओब बेस्ट कॉंपीब करेंगे हिमाचल डांस चेंपिंशिप टाइटल के लिए विजेता को नगत इनाम भी प्रतियोगिता में भाग लेने के लिए अपने शेहर की डांस अकैडमी में संपर्क करें फिमाचल डांस शेंपिंशिप के फेस्बुक पेट से आज ही जुड़े और पाई कॉम्पेटीशन की हर अपडेट